चलो मैं Chemical Bonding आपको करा रहा था और Chemical Bonding में मैंने आपको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कराई। Chemical Bonding में मैंने आपको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कराई है और वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में मैंने सारा आपको, अ, S S overlapping, S P overlapping, P P overlapping, D D overlapping, P D overlapping, ये सारा करा दिया था। सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है, डेल्टा बॉन्ड कैसे बनता है, ये सारा हो गया था, ठीक है। पाई बॉन्ड कैसे बनता है, क्लियर था ना ये? चलो अब बात आती है कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का ड्रॉबैक क्या है, है ना। समझो बेसिक चीजें आती होंगी आपको, लेकिन फिर भी रिवाइज होगी, है ना। समझो जैसे बेटा ये चलो एच एफ में तो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी एप्लीकेबल है। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी ने क्या कहा कि जो कोवलेंट बॉन्ड बनता है, covalent bond formed by overlapping of half filled atomic orbital. तो हाइड्रोजन में भी हाफ फिल्ड है वन एस, और फ्लोरीन में कोई भी ले सकते हो टू पी जेड, अगर जेड एक्सिस इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है तो इस तरह से हम दिखाते हैं कि भाई ये बॉन्ड बन गया, half filled atomic orbital overlap कर गया और सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो गया, है ना। या हम एफ टू में देखते हैं तो एफ टू में जो बॉन्ड बनता है क्या बनता है, पी पी ओवरलैपिंग से। इसका पी हाफ फिल्ड है, इसका पी हाफ फिल्ड है, इनमें ओवरलैपिंग हो जाती है तो सिग्मा बॉन्ड बन जाता है। ये तो बात ठीक है, लेकिन जैसे ये है सी एच फोर की फॉर्मेशन या बी ई एच टू की फॉर्मेशन या बी ई सी एल टू की फॉर्मेशन, ठीक है, या पी सी एल फाइव की फॉर्मेशन या एक्स सी एफ टू की फॉर्मेशन, एक्स सी एफ फोर की फॉर्मेशन, है ना। देखो जैसे ही है, समझो क्या ड्रॉबैक है। जैसे सी एच फोर है, अब कार्बन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P x one, two P Y one, two P Z zero, है ना। देखो वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब हाइड्रोजन में तो हाफ फिल्ड ऑर्बिटल कितने, चार हैं, पर यहाँ पर हाफ फिल्ड कितने हैं, सिर्फ दो हैं। कितने चाहिए, चार चाहिए। तो इसका मतलब ग्राउंड स्टेट में ये सी एच फोर नहीं बना सकता। हाइड्रोजन चार है, चार हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल है, तो कार्बन के भी चार ही हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल होने चाहिए, पर क्या है, दो है। तो इसका मतलब ग्राउंड स्टेट में ये बॉन्ड नहीं बना सकता। तो ये किसमें जाता है, एक्साइटेड स्टेट में।
One s two, two s one, two p x one, two p y one, two p z one. तो ग्राउंड स्टेट में कॉन्फ़िगरेशन नहीं होने का, ठीक है, स्टार्टिंग में यही बोला था कि भाई half filled atomic orbital overlap कर जाते हैं। उसने ये नहीं बताया था कि ओवरलैपिंग ग्राउंड स्टेट में होती है एक्साइटेड स्टेट में स्टेट में। उसके बाद बाद में स्टेटमेंट दिया कि बहुत सारे मॉलिक्यूल तब फॉर्म होंगे जब एटम किसमें जाएगा, एक्साइटेड स्टेट में। वो फर्स्ट में भी हो सकता है, सेकंड में भी हो सकता है, थर्ड में भी हो सकता है। इसको ड्रॉबैक भी बोल सकते हो बीबीटी का। अब यहाँ पर कितने हैं, दो अनपेयर्ड है, चाहिए कितने, चार अनपेयर्ड चाहिए, तो किसमें जाएगा ये, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में, F E S, first excited state. अब एक्साइटेड स्टेट में होता क्या है भाई, इधर से जैसे सेकंड सेल है, ये वैलेंस सेल है, तो टू एस से इलेक्ट्रॉन टू पी में चला जाएगा। टू एस और टू पी की एनर्जी क्या डिफरेंस है, टू एस से टू पी में जाएगा, देखो सेम सेल में जाएगा, सेम सेल में दो सब सेल है ना सेकंड में, टू एस और टू पी है, तो टू एस से टू पी में जा सकता है, ऐसा नहीं कि टू एस से थ्री डी में चला जाए। ये रूल है, एक्साइटेड स्टेट लिखोगे तो इलेक्ट्रॉन जो पहला पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उधर से पेयर्ड इलेक्ट्रॉन वो खाली में जाएगा बिल्कुल, और खाली टू पी जेड में है, ठीक है। ये सेकंड सेल है टू एस और टू पी, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया, ये है फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए इसके अंदर, एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन हो गए। हाइड्रोजन भी कितने हैं, चार है। तो आप बनाओगे वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को हम फॉलो कराते हैं, तो भाई ये मान लिया पी जेड है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन आ गया, हाइड्रोजन के साथ ओवरलैप कर गया, ये दूसरा पी है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के साथ ओवरलैप कर गया, तीसरा ऐसे इसके परपेंडिकुलर है ना, तो मैं ऐसे बना देता हूँ, ये आप मान लो कि अबव द प्लेन या बिलो द प्लेन है, ये ऐसे बना दिया मैंने इसको, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के साथ कर गया। और अब देखो ये एक हाइड्रोजन के साथ, ये दूसरा हाइड्रोजन का है, तीसरा। अब एस की ओवरलैपिंग होगी तो एस की कोई डायरेक्शन तो होती नहीं है, इसका मतलब जो बॉन्ड बनेगा ये नॉन डायरेक्शनल बॉन्ड होगा। अगर हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात मानते हैं तो एस की तो कोई डायरेक्शन होती नहीं, कहीं भी बना सकते हो इसको। ये टू एस होगा, हाइड्रोजन के वन एस से करेगा, है ना। तो इसके हिसाब से तो इस तरह से होना चाहिए, और ये कहीं भी हो सकता है, ये वाला बॉन्ड तो कहीं भी हो सकता है, क्योंकि एस एस में बन रहा है। एस एस की कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन तो होती नहीं है कि एक्स के अलोंग होगा, वाई के अलोंग होगा या जेड के अलोंग होगा। ये बात समझ में आ रही है ना तुम्हें? तो हाइट जो सी एच फोर का स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरह से होना चाहिए, ये एंगल 90 डिग्री है ना, इसमें इसमें भी 90 डिग्री, इसमें इसमें भी 90 डिग्री, सारे 90 के होने चाहिए, है ना। और दूसरी बात, इनकी सबकी बॉन्ड लेंथ सेम होनी चाहिए, इसकी छोटी होनी चाहिए, क्योंकि भाई ये बन रहा है एस एस ओवरलैपिंग से। जब एस करेक्टर ज्यादा होता है तो बॉन्ड क्या होता है, छोटा होता है, और ये पी से बन रहा है तो पी क्या होता है, बड़ा होता है। तो ये बॉन्ड बड़े होने चाहिए, ये बॉन्ड क्या होने, छोटे होने चाहिए। इसकी एनर्जी कम होनी चाहिए, इनकी एनर्जी क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। इसका मतलब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात माने तो all C H bond of CH4 is are not equivalent, are not equivalent. मानते हो बात ये? अगर हम मान लें कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात माने तो CH4 के सारे बॉन्ड इक्विवेलेंट नहीं होने चाहिए, है ना। ये sp ओवरलैपिंग से बन रहा है, ये sp ओवरलैपिंग से, ये sp और ये ss ओवरलैपिंग से बन रहा है। एंगल देखो, ये इनकी इन बॉन्ड की तो डायरेक्शन होनी चाहिए, एक एक्स एक्सिस के अलोंग, वाई के, जेड के, और इस बॉन्ड की कोई डायरेक्शन है ही नहीं, कहीं भी हो सकता है क्योंकि एस एस ओवरलैपिंग से बन रहा है। लेकिन एक्चुअल में CH4 की जो शेप पता की एक्सपेरिमेंटल, तो वो क्या आई? टेट्राहेड्रल आई, टेट्राहेड्रल आई एक्चुअल में। ऑल बॉन्ड्स आर इक्विवेलेंट, सारे जो CH बॉन्ड्स आए वो क्या आए? इक्विवेलेंट आए। यहाँ पर वैलेंस बॉन्ड थ्योरी हो गई फेल। एंगल कितना आया? एंगल आया 109 डिग्री 28 मिनट, है ना। ऐसे भी बना सकते हो आप CH4 को, ये, ये वेज एंड डैश स्ट्रक्चर, ये मतलब जो डैश लाइन है इसका मतलब बिलो द प्लेन और इसका मतलब है अबव द प्लेन, ऐसे स्ट्रक्चर। एक्चुअल में ये स्ट्रक्चर आया, सारे CH बॉन्ड इक्विवेलेंट और एंगल कितना 109 डिग्री 28 मिनट, ये एक्चुअल में। पर इसको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाया था। This is the drawback of BBT. ऐसे बहुत सारे पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की shape valence bond theory explain नहीं कर पाया। और एनसीईआरटी में देखो पूरा एक ग्राफ दे रखा है बना के कि अगर वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात मानते हैं तो एंगल क्या होना चाहिए, 90 होना चाहिए, इस तरह का स्ट्रक्चर होना चाहिए। ये एक्स एक्सिस के अलोंग या जेड एक्सिस, ये वाई एक्सिस के अलोंग, और ऐसे फिर ये 90 डिग्री एंगल क्या होना चाहिए 90, पर ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ऐसे ही ये देखो बेटा अमोनिया का NH3, है ना। अभी बताओ NH3 में ये ग्राउंड स्टेट में बन सकता है क्या बॉन्ड? जैसे CH4 में तो एक्साइटेड स्टेट में जाना जरूरी होता है, क्या NH3 में ग्राउंड स्टेट में बन सकता है? यस, है ना भाई। नाइट्रोजन का electronic configuration one S two, two S two, two P X one, two P Y one, two P Z one. तो देखो तीन बॉन्ड है, तीन बॉन्ड है इसके, और तीन ही क्या है, अनपेयर्ड है, तो इसका मतलब बन जाएगा, इसलिए एक्साइटेड स्टेट में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हाफ फिल्ड है ना। तो अब आप क्या करोगे, अगर हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात मानते हैं तो भाई एक पी इसमें हाफ फिल्ड है, एक ही हाइड्रोजन है तो ये, दूसरा ये भी हाफ फिल्ड है, हाइड्रोजन के साथ ओवरलैपिंग करा दो, तीसरा ये भी हाफ फिल्ड हो जाएगा, है ना, और बाकी एस में एक लोन पेयर बच जाएगा।
तो एंगल क्या होना चाहिए? देखो शेप ये होनी चाहिए। अगर हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात मानते हैं तो NH3 की शेप ऐसी होनी चाहिए, सारे एंगल क्या होने चाहिए? 90 के होने चाहिए, क्योंकि पीएक्स, पीवाई और पीजेड में एंगल क्या होता है? 90 का। तो सारे एंगल क्या होने चाहिए? 90 डिग्री के होने चाहिए। बात क्लियर है? ऑल एंगल मस्ट बी 90। दिख रहे हो ना भाई, बीच में नाइट्रोजन है, ये एक्स एक्सिस, ये वाई है, ये तीन बॉन्ड ऐसे होने चाहिए, 90 के एंगल होने चाहिए सब में। पर ऐसा नहीं होता है। एक्चुअल शेप क्या होती है अमोनिया की? ये होती है पिरामिडल, ये पिरामिडल होती है। एंगल 107 का होता है, शेप होती है पिरामिडल, ऐसे ऐसे ये पिरामिडल शेप होती है, ये पिरामिडल शेप होती है, ठीक है ना, ऐसे ये पिरामिडल, ये पिरामिड बनता है। इसका मतलब ये भी क्या है, ड्रॉबैक है भाई। एंगल तो एक्चुअल में 107 डिग्री आता है, लेकिन यहाँ एंगल क्या होना चाहिए? 90 डिग्री। अगर वीबीटी की बात मानते हैं तो क्या होना चाहिए? 90 डिग्री। तो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की शेप को, ज्योमेट्री को वैलेंस बॉन्ड थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाई। लिखो हाइब्रिडाइजेशन, हेडिंग डालो। अब पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की शेप को एक्सप्लेन करने के लिए पॉलिंग ने कॉन्सेप्ट दिया जिसको बोलते हैं कंसेप्ट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन। अब आप देखो हाइब्रिडाइजेशन आपने पढ़ी है शॉर्टकट से, हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालते हैं, पर आपको पहले बेसिक भी पता होना चाहिए, फिर शॉर्टकट यूज करना है। देखो भाई, कंसेप्ट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन बेसिक समझने की कोशिश करना, फिर शॉर्टकट बाद में यूज करना है। पहले बेसिक हाइब्रिडाइजेशन होती क्या है। हाइब्रिडाइजेशन की जरूरत पड़ी पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल की शेप को एक्सप्लेन करने के लिए। देखो ये सारे कॉन्सेप्ट है हाइपोथेटिकल। अब जो सी एच फोर का मालूम चल गया हमें टेट्राहेड्रल शेप होती है, सारे बॉन्ड इक्विवेलेंट होते हैं। ऐसे अमोनिया का मालूम चल गया कि पिरामिडल होती है, सारे बॉन्ड इक्विवेलेंट होते हैं। इन सब चीज को देखते हुए थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट दिया जिसको बोल दिया हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है लिख लो, the intermixing of intermixing of atomic orbitals of central atom, ही ध्यान रखना, central atom having same, have same और slightly difference in energy. ध्यान रखना, हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है, सेंट्रल एटम के एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स होते हैं, सेंट्रल एटम के एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होते हैं। इसका मतलब एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, not electron. Atomic orbital hybridisation में पार्टिसिपेट करते हैं। और एटॉमिक ऑर्बिटल किसके, सेंट्रल एटम के, जिनकी एनर्जी सेम होगी या स्लाइटली डिफरेंस एनर्जी, है ना। लिख लिया। Give hybrid orbital of, give hybrid orbital of exactly same energy, hybrid orbital of same energy and same shape. क्या होता है, एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स करते हैं जिनकी एनर्जी सेम होती है या डिफरेंस होती है सेंट्रल एटम के, और हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं, उन हाइब्रिड ऑर्बिटल की एनर्जी और शेप सेम होती है। ठीक है, अब एक पॉइंट लिखो आगे, जितने एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स होंगे उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं। लिख लो, number of mixing atomic orbital, mixing atomic orbitals is equals to number of hybrid orbitals formed. जितने एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स होंगे उतने हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे। ठीक है, अगर मान लिया दो एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स हो रहे हैं, एस और पी इंटरमिक्स हो रहे हैं, तो दो sp2 मिलेंगे। जैसे ये एक एस ऑर्बिटल और एक पी ऑर्बिटल, ये इंटरमिक्स हुए तो दो sp hybrid orbital बनेंगे, दो sp hybrid orbital बनेंगे, एक ये sp एक ये sp। देखो शेप ऐसे बनाते हैं, हाइपोथेटिकल शेप होती है, इसमें पी कैरेक्टर दिखा रहे हैं और ये छोटा सा ये दिखा रहे हैं एस कैरेक्टर, ऐसे ये दो, ये बीच में ये हाइब्रिड ऑर्बिटल, तो दो एटॉमिक ऑर्बिटल बनेंगे तो दो ही हाइब्रिड ऑर्बिटल फॉर्म होंगे, exactly same energy and same shape. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखो इसका। देखो हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन में आप मुझे बताओ, पढ़ा भी होगा तुमने, हाइब्रिडाइजेशन में एटॉमिक ऑर्बिटल कौन से इंटरमिक्स होते हैं? Half filled atomic orbital intermix होते हैं या फुली फिल्ड ऑर्बिटल इंटरमिक्स होते हैं या पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल इंटरमिक्स होते हैं या एम्प्टी? अगर पूछ ले ऑप्शन में तो क्या बताओगे? ऑल, सारे के सारे। बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे तुम्हें जिनमें फुली फिल्ड भी इंटरमिक्स हो सकते हैं, पार्शियली फिल्ड भी इंटरमिक्स होते हैं, पार्शियल और फुल्ली आपस में इंटरमिक्स हो सकते हैं और एम्प्टी भी हो सकते हैं। तो लिख लेना, एम्प्टी हो वो भी हो सकते हैं, half filled, partially filled, fully filled, fully filled orbital can take part in hybridization. देखो हाइब्रिडाइजेशन में इलेक्ट्रॉन का कोई मतलब नहीं है। हाइब्रिडाइजेशन का intermixing of atomic orbital, not electron, ये ध्यान रखना। हाइब्रिडाइजेशन क्या है? Intermixing of atomic orbital, not electron. Clear बात है? दूसरा लिखो, हाइब्रिड ऑर्बिटल कभी भी ओवरलैप करेगा या बॉन्ड बनाएगा तो ऑलवेज सिग्मा बॉन्ड। लिखो point, hybrid orbital always form या overlapping of, overlapping of, overlapping of hybrid orbital, overlapping of hybrid orbital always form, always form sigma bond. लिख लेना, अगर हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल की इंटरमिक्सिंग होगी तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा, तब सिग्मा बॉन्ड फॉर्म होगा। क्लियर है? हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से हमेशा सिग्मा बॉन्ड फॉर्म होगा, हमेशा एक्सियल ओवरलैपिंग होगी, है ना, लेटरल ओवरलैपिंग। देखो जो पाई बॉन्ड बनता है ना वो अनहाइब्रिडाइज, अनहाइब्रिडाइज पीपी ओवरलैपिंग से, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल या अनहाइब्रिडाइज डी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से पाई बॉन्ड बनेगा। अगर हाइब्रिड ऑर्बिटल ओवरलैप कर रहा है कभी भी तो ऑलवेज फॉर्म सिग्मा बॉन्ड, तो सिग्मा बॉन्ड ही बनेगा। तो देखो बेटा, एसपी हाइब्रिडेशन होती है, sp2 हाइब्रिडेशन होती है, sp3 हाइब्रिडेशन होती है। जैसे जैसे एस करेक्टर जितना ज्यादा होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतनी ज्यादा होती है। ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का नेचर लिख लो जरा एक बार, आसानी है, तुम्हें पता भी होगा। Electronegativity, electronegativity directly proportional to percentage of S character. Electronegativity directly proportional to percentage of S character, percentage of S character. देखो क्या होता है, एसपी हाइब्रिडाइजेशन है तो इस तरह से बना लो, है ना, हाइपोथेटिकल ऐसे बना लो, ये एसपी परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर ज्यादा है तो क्या होगा, ये चौड़ा ज्यादा होगा, न्यूक्लियस के पास होगा, ब्रॉड होगा, बल्कि होगा। एस कैरेक्टर ज्यादा होगा तो क्या होगा, बल्कि होगा, न्यूक्लियस के क्या होगा, पास होगा, न्यूक्लियस के पास होगा तो अट्रैक्शन भी क्या होगा, ज्यादा होगा, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी, है ना, याद रखने के लिए। अगर पी करेक्टर बढ़ता है तो बेटा लंबाई बढ़ती है, डायरेक्शनल नेचर भी बढ़ता है और लेंथ भी बढ़ती है ऑर्बिटल की, है ना। पी ज्यादा होगा तो लेंथ बढ़ेगी, लंबाई बढ़ेगी, पी करेक्टर बढ़ेगा तो, तो न्यूक्लियस से थोड़ा दूर जाएगा। इसमें पी और ज्यादा होगा तो और लंबाई बढ़ेगी। तो लिखना, अगर पी ज्यादा होगा तो लेंथ बढ़ती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है। तो लिख लेना एक, डायरेक्शनल नेचर भी बढ़ता है, तो लिखो directional nature of hybrid orbital, directional nature directly proportional to P character, लिखो directly proportional to P character, directional nature directly proportional to P character. P character जितना ज्यादा होगा डायरेक्शनल नेचर उतना ज्यादा होगा। तो जब एस कैरेक्टर ज्यादा होता है तो बल्कि होता है ऑर्बिटल, सिमेट्रिकल सा होने लगता है, न्यूक्लियस के पास होता है उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। पी ज्यादा होता है तो लंबाई बढ़ती है, जिसमें बॉन्ड में पी कैरेक्टर ज्यादा होगा बॉन्ड लंबा भी ज्यादा होगा, डायरेक्शनल नेचर भी ज्यादा होगा। भाई एस तो नॉन डायरेक्शनल होता है, तो एस कैरेक्टर ज्यादा है तो बॉन्ड का डायरेक्शनल नेचर कम है, पी कैरेक्टर ज्यादा है तो बॉन्ड का डायरेक्शनल नेचर ज्यादा है। इसको आपको ध्यान रखना है। सिग्मा बॉन्ड वाला स्टेटमेंट मैंने बताया था। देखो हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग हमेशा एक्सियली होनी है, हाइब्रिड ऑर्बिटल हमेशा सिग्मा बॉन्ड ही बनाएगा ऑलवेज। पाई बॉन्ड तो अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल में बनता है, ठीक है गरिमा। चलो आगे देखो, अब हाइब्रिडाइजेशन ग्राउंड स्टेट में होती है या एक्साइटेड स्टेट में होती है, या फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में होती है, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में होती है, बताओ। स्टेटमेंट पूछ लिया आगे एग्जाम में कि hybridisation takes place in ground state, excited state, किसमें बोलोगे हाइब्रिडाइजेशन? लिखा करो चैट में, बोथ, है ना भाई। किसी में ग्राउंड स्टेट में भी हो सकती है, किसी में एक्साइटेड स्टेट में जाना पड़ेगा, किसी में थर्ड एक्साइटेड स्टेट में भी जाना पड़ सकता है, किसी में सेकंड से काम चल जाएगा, किसी में फर्स्ट से भी काम चल सकता है। तो वो आपको कंपाउंड को देख के बताना होता है, खाली ये नहीं कि हाइब्रिडाइजेशन बस हाइब्रिडाइजेशन निकालना आ गया। आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई कौन सा सेंट्रल एटम किस कंपाउंड का कौन सा एटम किस एक्साइटेड स्टेट में जाकर बॉन्ड बना रहा है। इसी को हमको बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है।
पहले बेसिक मेथड से कि हाइब्रिडेशन बन कैसे रही है, बॉन्ड कैसे बन रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट क्यों यूज कर रहा है, सेकंड क्यों यूज कर रहा है, ये ध्यान रखना है। अब एसपी हाइब्रिडेशन की बात करते हैं, जैसे बीई एफ टू में होती है एसपी हाइब्रिडेशन, ठीक है। अब जैसे बी एफ टू है बेरिलियम, अब आप मुझे बताओ कि बेरिलियम के अंदर ये ग्राउंड स्टेट में हाइब्रिडेशन होगी या एक्साइटेड स्टेट में जाना पड़ेगा इसको। अब देखो बी एफ टू है तो बेटा फ्लोरीन में तो देखो ये सेंट्रल एटम बेरिलियम है, तो बेरिलियम के ही एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स करेंगे। बॉन्ड बनने से पहले इंटरमिक्सिंग होती है। देखो बी एफ टू है, अब फ्लोरीन है तो फ्लोरीन का electronic configuration one S two, two S two, two P X two, two P Y two, two P Z one है। अब फ्लोरीन में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, एक half filled atomic orbital present है और दो दो फ्लोरीन है, है ना, एफ वन और एफ टू। एफ टू में भी ऐसी होगा, दूसरे फ्लोरीन में भी, लेकिन बेरिलियम में एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। It means beryllium can not hybridize in ground state. तो हमें किसमें ले जाना पड़ेगा इसको, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में। तो ड्यूरिंग इंटरेक्शन ही एनर्जी गेन करके वो क्या करता है, एक्साइटेड स्टेट में जाता है। तो ये ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन है। तो मैंने आपको बताया एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है कि सेम शेल से सेम में जाता है, सब सेल अलग होंगे, एनर्जी डिफरेंस होगा सब सेल में, भाई शेल के अंदर सब सेल होते हैं, टू एस और टू पी में डिफरेंस होगा। तो क्या होगा, टू एस से इलेक्ट्रॉन निकल के वन एस से नहीं निकलेगा, टू एस से इलेक्ट्रॉन निकल के टू पी में जा सकता है किसी में भी, सबकी एनर्जी क्या है, बराबर है किसी में भी। अब आप देखो इनकी एनर्जी लगभग सिमिलर हो गई, टू एस और टू पी इंटरमिक्स हो जाएँगे, इंटरमिक्स होके कितने हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाएँगे, दो बनाएँगे, इलेक्ट्रॉन दोनों की एनर्जी बराबर, तो दो इलेक्ट्रॉन दोनों में बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे, दो इलेक्ट्रॉन तो एक इसमें और एक इसमें चला गया, ठीक है। तो ध्यान रखो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चला गया, इसके बाद क्या होगा, इंटरमिक्सिंग हो जाएँगे, एस और पी दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे, दो एस पी होंगे, दोनों की एनर्जी बराबर होगी तो इलेक्ट्रॉन इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे। इसके बाद अब बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी, इसके बाद अब बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी, है ना। ये हाइड्रोजन का है, सॉरी फ्लोरीन का ये, तो ये क्या बन गया, बी ई एफ टू, एंगल कितना? 180 का। दोनों की बॉन्ड लेंथ क्या होगी? सेम। शेप क्या होगी? लीनियर। अब सुनना ध्यान से, लीनियर ही क्यों है? तो भाई दो जो हाइब्रिड ऑर्बिटल है, इसमें एस करेक्टर ज्यादा है, ये बल्कि है, दोनों रिपल्शन को मिनिमम करने के लिए अपने आप को 180 डिग्री एंगल पर ओरिएंट करेंगे ताकि इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन मिनिमम हो, टू मिनिमाइज इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन। दोनों की बॉन्ड लेंथ क्या होगी? बराबर होगी, दोनों बीएफ बॉन्ड लेंथ इक्विवेलेंट होंगे, एंगल 180 होगा, शेप क्या होगी? लीनियर। अब मुझे बताओ ये जो शेप होती है लीनियर शेप एसपी हाइब्रिडाइजेशन में, ये क्या होती है? ये प्लेनर होगी या नॉन प्लेनर होगी? क्या होगी? बिल्कुल सही है, शेप क्या होगी? ये प्लेनर होगी, एक ही प्लेन में शेप होगी प्लेनर। हाँ प्लेनर, प्लेनर का मतलब क्या होता है? देखो इस तरह की शेप है ये, ऐसे, ये ऐसे है ये शेप, हाँ प्लेनर होगी बिल्कुल सही। प्लेनर का मतलब है जिस शेप में एटम, सारे के सारे एटम, भाई तीन एटम है ना बी एफ टू में, तो सारे के सारे एटम एक ही प्लेन में आए। अगर आप ऐसे प्लेन पास करोगे तो दोनों फ्लोरीन और बेरिलियम एक प्लेन के अलोंग आ जाएँगे। तो लीनियर शेप क्या होती है? प्लेनर होती है। क्लियर बात है? लीनियर शेप क्या होगी? प्लेनर। एक ही प्लेन के अलोंग जिस शेप के सारे एटम आ जाएँ उसको बोलते हैं प्लेनर शेप। तो ये प्लेनर होती है, तो शेप होती है लीनियर। अब बात करते हैं हम sp2 hybridisation की। sp2 जैसे एग्जांपल ले लिया हमने BF3। Sir fully filled में भी तो हो सकता है भाई जुबीन, इसमें फुली फिल्ड में क्या होगा? इसमें तो एक्साइटेड स्टेट में जाना पड़ेगा, दो बॉन्ड बन रहे हैं ना, और फ्लोरीन में एक इलेक्ट्रॉन है, दो बॉन्ड बनाने हैं, दो बॉन्ड तो तभी बनेंगे जब दो अनपेड इलेक्ट्रॉन चाहिए बेरिलियम के भी, इसलिए किसमें गया ये? फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में गया। चलो लिखो sp2 hybridisation. sp2 hybridisation जैसे एग्जांपल हमने BF3 ले लिया। भैया बाद में तो आपको तो शॉर्टकट तो पहले पता ही है, मैं बताऊँगा अभी, लेकिन पहले बेसिक समझो इसके। BF3 तो बोरॉन में ये ग्राउंड स्टेट में करेगा या फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में हाइब्रिडेशन करेगा? तो बोरॉन का आप लिखोगे one S two, two S two, two P X one, two P Y zero, ध्यान से सुनना ये टू पी जेड जीरो, ठीक है, छोटी सी बात है, ध्यान से सुननी है आपको। देखो boron one S two, two S two, two P X one, two P Y, two P Z one. अब यहाँ पे फ्लोरीन तीन है, तीन बॉन्ड बनाने हैं, है ना। अब आप बताओ ये ग्राउंड स्टेट में जाएगा या पहली एक्साइटेड स्टेट में या कैसे होगी? बिल्कुल सही है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। तो ये तो हमने ग्राउंड स्टेट बना ली, एक्साइटेड स्टेट बना ली। लिखो one S two, two S one, two P X one, two P Y one, two P Z zero. ये पूरा खाली टू पी जेड है ना। अब देखो ये तीनों आपस में इंटरमिक्सिंग हो जाएँगे, एक एस और दो पी इंटरमिक्स होंगे तो कितने हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे? तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे। जितने एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स होते हैं, उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं। तो भाई तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल बन जाएँगे, है ना? ऐसे बनाते हैं इसको, ऐसे। और तीनों हाइब्रिड ऑर्बिटल एक दूसरे से 120 डिग्री के एंगल में सेपरेट होंगे। मैक्सिमम एंगल यही हो सकता है 120 का, ठीक है? ये जो शेप बनती है, होती है ट्राइगोनल प्लेनर, है ना? आप देखो, पहले तो हाइब्रिडेशन हुई, तीन इलेक्ट्रॉन है, तीनों बट जाएँगे इक्वल, क्योंकि हाइब्रिड ऑर्बिटल की एनर्जी भी क्या होती है, सेम है, तीनों डिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे। अब फ्लोरीन क्या है, तीन है, फ्लोरीन में हाफ़ फील्ड एटॉमिक ऑर्बिटल कौन सा, पी है, तो पी ऐसे ओवरलैप कर जाएगा, है ना, पी ओवरलैप कर जाएगा इनके साथ, पी ओवरलैप कर जाएगा। अब इसको एक बार ध्यान से सुनना, देखो अब समझो ध्यान से, ये तीन कर गए थे ओवरलैप, मैं ऐसे लिख दूँ इसको, ये भी sp2, ये भी sp2, ये भी sp2, एक एक इलेक्ट्रॉन पहले से था, एक एक इलेक्ट्रॉन और आ गया, ये तो भर गए सारे, लेकिन टू पी जेड कति खाली बचा है, बोलो बचा है ना टू पी जेड खाली, टू पी जेड बिल्कुल खाली बचा हुआ है। अब ध्यान रखना बी एफ थ्री में शेप तो ट्राइगोनल प्लेनर हो गई, लेकिन बी एफ थ्री के अंदर क्या हो जाता है, डबल बॉन्ड कैरेक्टर डेवलप्ड होता है। ये डबल बॉन्ड कैरेक्टर का जो कैरेक्टर होगा वो किससे होगा, P pi P pi bonding से ना, लोन पेयर तो बचा ही नहीं, लेकिन बोरोन में एक खाली पी ऑर्बिटल, ये कंडीशन है बैक बॉन्डिंग की कि बोरोन में एक टू पी जेड बिल्कुल खाली बच गया और फ्लोरीन में क्या है, तीन तीन लोन पेयर है। तो जब भी ये कंडीशन मिलेगी तो क्या हो जाएगी, P pi P pi back bonding. तो बी एफ थ्री में बोरोन की हाइब्रिडेशन तो sp2 है, sp2 है, लेकिन जो बी एफ बॉन्ड लेंथ होती है, लिख लेना, B F bond length experimental वो कम होती है B F bond length theoretical से। क्लियर है? उसका रीजन क्या है, डबल बॉन्ड कैरेक्टर। देखो डबल बॉन्ड कभी भी आएगा या डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहा है या डबल बॉन्ड बन रहा है, वो हमेशा अनहाइब्राइज्ड या नॉन हाइब्राइड हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बनेगा। इतनी बात समझ में आई है बेटा? देखो हमने हाइब्रिडेशन करा ली पहले, हाइब्रिडेशन कराने के बाद हमारे इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, भर गए इसमें। दोबारा रिपीट कर देता हूं, देखो एक एस और दो पी मिक्स हुए, हाइब्रिड ऑर्बिटल तीन बन गए, हाइब्रिड ऑर्बिटल तीन बन गए, एक एक इलेक्ट्रॉन था, एक एक इलेक्ट्रॉन कौन सा आया, जो मैंने दो दो बनाए हैं कौन से आए हैं, ये फ्लोरीन के आए हैं, ठीक है। देखिए जो ये जो बन रहा है, समझो इसको, ये जो बी एफ ये बन गया बी एफ एफ एफ, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छह तो इलेक्ट्रॉन हुए, एक पी पूरा खाली बच गया, एक पी पूरा खाली हो गया है, लेकिन फ्लोरीन के पास तीन लोन पेयर है, पी भरा हुआ है फ्लोरीन का। तो जब भी आपको ये कंडीशन कहीं मिल गई कि किन्हीं दो एडजेसेंट एटम में एक का पी खाली और एक का पी भरा, तो क्या हो जाती है, P pi P pi back bonding हो जाती है। लेकिन P pi P pi back bonding के लिए जरूरी है कि एक पी पूरा खाली, जैसे बोरोन का पी पूरा खाली ना, टू पी जेड पूरा खाली था जीरो, और फ्लोरीन के इलेक्ट्रॉन इन्हीं में आ रहे हैं, और फ्लोरीन का क्या लोन पेयर है फ्लोरीन पर एक, तो जब भी ऐसी कंडीशन मिलती है तो P pi P pi back bonding हो जाएगी, उससे डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है। तो देखो ये जो, ये तो अनहाइब्रिडाइज है ना, ये जो पी ऑर्बिटल है ये वाला, this is unhybridise, unhybridise, ठीक है, इसी से डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहा है। अब देखो जो बी एफ थ्री की जो शेप है वो क्या है, प्लेनर है नहीं है, ऐसे होती है, देखो जरा, है ना, ऐसे है, 120 एंगल, ये 120, ये 120 है ना। तो ये शेप क्या होगी, प्लेनर होगी। आप ऐसे एक प्लेन पास करो तो चारों एटम, भाई बी एफ थ्री में चार एटम है ना, बीच में बोरोन है, ये एफ है, ये एफ है, तो प्लेनर शेप होती है, ये फ्लैट शेप है, ऐसे ना नीचे जमीन पर डाल दो, पूरी फ्लैट शेप है। तो हम ऐसे काटेंगे तो सारे एटम इक्वल कटेंगे, तो शेप क्या होती है, प्लेनर शेप होती है, इसलिए ट्राइगोनल प्लेनर भी बोलते हैं इसको। क्लियर बात है? सारे बॉन्ड क्या होंगे, सेम होंगे, ऑल बॉन्ड्स आर सेम। तो देखो इनको बोलते हैं, अगर सारे एटम सेम अटैच होते हैं ना, समझना ध्यान से, तो हम बोलते हैं कि इनमें जो हाइब्रिड ऑर्बिटल यूज हो रहे हैं वो इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल क्या है, इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल। चाहे बी एफ टू था ये बी एफ टू, तो इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल मतलब एस पी हाइब्रिडाइजेशन है, ये भी एस पी है, यहाँ भी एस पी है, एस करेक्टर यहाँ भी 25% होगा, सॉरी 50%, एस करेक्टर 50%, इसमें भी क्या होगा 50%, पी करेक्टर यहाँ भी 50% होगा, इसमें भी क्या होगा 50% होगा। तो हम बोलते हैं इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल यूज हो रहे हैं, है ना। अगर हम फ्लोरीन की जगह कोई दूसरा एटम कर दें, है ना, तो इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल नहीं रहते, परसेंटेज थोड़ी थोड़ी अलग हो जाती है। जैसे ये बी एफ थ्री है, तो बी एफ थ्री में अभी तो भाई एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, एंगल 120 है, और परसेंटेज ऑफ एस करेक्टर कितना होगा 33.3%, परसेंटेज ऑफ पी करेक्टर कितना होगा, ये होगा 67% अप्रोक्सीमेटली। तो सारे भाई यहाँ भी S P two hybrid orbital है, यहाँ भी एस पी टू है, यहाँ भी एस पी टू है, तो सेम रहेगा। एस करेक्टर कितना 33%, यहाँ भी एस करेक्टर कितना 33%, यहाँ भी एस करेक्टर कितना 33%। तो क्या बोलेंगे, तीनों बॉन्ड में जो हाइब्रिड ऑर्बिटल है सब में एस और पी कैरेक्टर कांस्टेंट रहेगा, सेम रहेगा। तो क्या बोलते हैं कि भाई इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल यूज हो रहे हैं, इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल यूज हो रहे हैं, ठीक है। अभी आपने शायद ना पढ़ा हो, लेकिन क्या होता है कि सेम कंपाउंड में हाइब्रिड ऑर्बिटल की परसेंटेज भी अलग-अलग हो जाती है। अगर मैं एटम अलग कर दूँ, फ्लोरीन की जगह मैं क्लोरीन कर दूँ, कुछ भी कर दूँ, दो फ्लोरीन रहे एक क्लोरीन रहे, तो उनमें अलग हो जाता है, ठीक है। अभी बता दूँगा कैसे अलग होगा, जुबिन कह रहा समझ में नहीं आया, अभी बता दूँगा। अभी तो ध्यान रख लो, एसपी हाइब्रिडेशन है, sp2 है, अभी sp2 तक पहुँचे हैं। तो अगर जो सेंट्रल एटम से सेम एटम लगे हुए हैं तो इक्विवेलेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल यूज है। सारे जो हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं तो भाई इक्विवेलेंट है। भाई sp2 में तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं, तीनों क्या होंगे, इक्विवेलेंट होंगे, ठीक है। पी की परसेंटेज नहीं दिख रही, पी की परसेंटेज बेटा लगभग 66.7% होती है, है ना। और ये तो निकाल सकते हो ना यार, sp2 है, 100 को भाई तीन एटॉमिक ऑर्बिटल से इंटरमिक्स होके बनाए ना, तीन से डिवाइड कर दो, कितना आ गया 33.3%। S P two, sp2 में एक पार्ट sp और दो पार्ट पी के हैं, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो तो पी कैरेक्टर आ जाएगा। चलो आगे देखो, अब ये समझो CO2 का देखो पहले, CO2, CO2 में इस तरह से आपने बना के देखा हुआ है CO2, है ना। ये सिग्मा बॉन्ड होता है, सिग्मा में पाई होता है, पाई होता है। तो बेटा सिग्मा बॉन्ड किससे बनता है, हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से। और पाई बॉन्ड किससे बनता है, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल से। क्लियर है ना। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो। अब CO2 है तो चार बॉन्ड बन रहे हैं ना, तो ground state configuration one S two, two S two, two P x one, two P Y one, two P Z zero. लेकिन CO2 में चार बॉन्ड की जरूरत है, दो तो सिग्मा है, दो क्या है, पाई है। तो ये, ये भी ग्राउंड स्टेट है, ये एक्साइटेड स्टेट में जाएगा, तो क्या बनेगा ये one S two, two S one, two P x one, two P Y one, two P Z one. अब ये दो पाई बॉन्ड बन रहे हैं, तो पाई बॉन्ड तो अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बनेंगे, ठीक है। इसकी हाइब्रिडेशन क्या होती है, एसपी होती है, लीनियर शेप है ना, एसपी होती है, समझना इसको। तो इंटरमिक्स तो दो होंगे, बाकी रह जाएँगे ऐसे ही। इंटरमिक्सिंग दो होंगे एस और पी, तो दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बन गए इनके, ये दो बन गए, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया, क्लियर है। बाकी पी और जेड क्या रह गए, अनहाइब्रिडाइज। पी और जेड क्या रह गए, अनहाइब्रिडाइज। ये ऐसे बना लो पी, ऐसे ये बना लो पी एक्स या पी वाई बना लिया है, एक इलेक्ट्रॉन, और ये बना लो पी जेड ऐसे बना लो, इसमें एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ऑक्सीजन में सुनना ध्यान से, ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? One S two, two S two, two P X two, two P Y one, two P Z one. अब देखो दो अनपेयर्ड है, दो अनपेयर्ड है, P X P Y P Z को इंटर कन्वर्ट कर सकते हो, उसमें चिंता ना करना, ठीक है। इसको पी लिख लो, पी ये भी पी ए भी पी ए। अब क्या होगा, एक जैसे ही ऑक्सीजन है, एक पी के साथ तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा, ठीक है ना, एक पी के साथ सिग्मा बॉन्ड बनेगा, और एक दूसरे पी के साथ क्या बन जाएगा, पाई बॉन्ड बन जाएगा। ऐसे ही दूसरा ऑक्सीजन है, एक पी के साथ तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा और दूसरे पी के साथ क्या बन जाएगा, पाई बॉन्ड बन जाएगा। ये बात को समझ में आई या होच-पोच हो गया? जो पाई बॉन्ड बन रहा है वो किससे बन रहा है, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से। और सिग्मा बॉन्ड किससे बन रहा है, हाइब्रिड एटॉमिक ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से। दोबारा एक्सप्लेन करते हैं। देखो बेटा, कार्बन ग्राउंड स्टेट में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, पर CO2 में चार बॉन्ड बन रहे हैं। भाई ऑक्सीजन को तो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, तो चार बॉन्ड बन रहे हैं। हमें, हमने पढ़ा हुआ है कि किसी भी एटम में दो बॉन्ड बनते हैं, एक सिग्मा एक पाई होता है, एक सिग्मा एक पाई होता है। सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है, हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से। पाई बॉन्ड कैसे बनता है, अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से, ठीक है, जो पीपी ओवरलैपिंग, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से, ठीक है। जैसे मान लिया ये पी एक्स होगा तो दूसरा है पी वाई, या इसका पी वाई होगा तो ये दूसरा बॉन्ड बन रहा होगा। सिग्मा बॉन्ड किससे बनता है, हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से। तो बेसिक हमने क्या करा, ग्राउंड स्टेट में तो होगा नहीं, एक्साइटेड में जाएगा, क्योंकि ग्राउंड में दो इलेक्ट्रॉन हमें चाहिए चार, क्योंकि चार बॉन्ड बन रहे हैं। तो ये फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में गया, ये दोनों कर गए हाइब्रिडाइज, इंटरमिक्स हो गए, इंटरमिक्स होके दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बने, देखो एक ये बना एक ये बना, क्लियर है। अब ऑक्सीजन कितने, दो ऑक्सीजन है, दो दो अनपेयर्ड है, तो एक पी ऑर्बिटल तो एक्सियल ओवरलैपिंग करेगा और दूसरा पी ऑर्बिटल क्या करेगा, लेटरल ओवरलैपिंग करेगा। भाई कार्बन में दो अनहाइब्रिडाइज बन गए, ऐसे ही ये क्या बनेगा, पाई बॉन्ड बनाएगा, ये क्या बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। नहीं समझ में आएगा तो आगे आ जाएगा, बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे, ठीक है, चिंता ना करो। पर इतनी बात तो याद हो गई होगी कि पाई बॉन्ड कैसे बनता है, अनहाइब्रिडाइज पी पी ओवरलैपिंग से, लेटरल ओवरलैपिंग से, अनहाइब्रिडाइज। और सिग्मा बॉन्ड कैसे बनेगा, पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल में हाइब्रिड बॉन्ड की ओवरलैपिंग से। इतना तो याद हो गया होगा, धीरे धीरे समझने लगोगे। P pi D pi bond भी आएगा, वो कैसे बनेगा, समय के साथ आ जाएगा समझ में, ठीक है। आगे अब समझो, देखो SO2, SO2, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल, देखते हैं कौन कौन बता पाता है। SO2 में बताना है आपको ग्राउंड स्टेट में ये हाइब्रिडेशन करेगा या एक्साइटेड स्टेट में, और जो दो पाई बॉन्ड बन रहे हैं उनका नेचर क्या होगा, जो दो पाई बॉन्ड बन रहे हैं उनका नेचर क्या होगा, पीपी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बनेगा या डीडी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बनेगा या पीडी से बनेगा। देखते हैं कौन कौन बता पाता है, है ना। ये बेसिक हाइब्रिडाइजेशन का आएगा तभी कर पाते हो। हाइब्रिडाइजेशन तो सब निकाल लोगे तुम, सबने शॉर्टकट पढ़े होंगे, दो से डिवाइड करना, सर आठ से डिवाइड करना। आपको बताना है कि दो जो ये बॉन्ड बॉन्ड बन रहे हैं, है ना, ये तो पता है एक सिग्मा होगा एक पाई होगा, एक सिग्मा होगा एक पाई होगा। तो भाई जो सिग्मा बॉन्ड है ये तो हाइब्रिड ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग से बन रहा है, क्लियर है। और ये जो पाई है किससे बन रहा है ये बताना है आपका। एक ये लोन पेयर होता है वो कौन से ऑर्बिटल में होता है ये भी बनाना है, बताना है। हाइब्रिड ऑर्बिटल में होगा, अनहाइब्रिडाइज में होगा, एस में होगा, पी में होगा, एस पी टू में होगा, एस पी में होगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या क्या होगा दोबारा सुन लो। पाई बॉन्ड का नेचर कौन सा पीपी ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग में बनेगा, कौन सा पीडी की बनेगा या कौन सा डीडी की बनेगा, ये चेक करके बताना है। अब देखो सल्फर ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन लिखो, one S two, two S two, two P six, three S two, three P X, three P Y, three P Z. जरूरत पड़ता है तो डी भी बना लो, थ्री डी। डी कितने होते हैं? पाँच होते हैं। सल्फर है तो ऑक्सीजन जैसे ही होना है इसका, ये बनाओ आप टू और ये एक एक, ठीक है। अब इसमें बॉन्ड तो बन रहे हैं चार और यहाँ तो बॉन्ड है और इलेक्ट्रॉन दो ही हैं, तो ये तो कंफर्म हो गया कि एक्साइटेड थ्री एस में होगा, कोमल ने बताया। चलो देखते हैं किसमें होगा। One S two, two S two, two P six, three S one, three P X one, three P Y one, three P Z one और थ्री डी वन। एक इलेक्ट्रॉन डी में चला गया। ध्यान रखना थर्ड सेल से थर्ड में गया है, और सल्फर में थ्री डी खाली होता है क्योंकि थर्ड सेल में जो हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिख रहे हैं, तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में थ्री पी एक्स का, सॉरी ये तो टू रहेगा, ये थ्री पी एक्स का एक दो तीन चार, ठीक है, थ्री एस टू। हाँ अब बताया कुछ ने एस पी टू में। अब देखो ये जो है, सुनना ध्यान से, ये जो है तीन एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स हो जाएँगे। तीन एटॉमिक ऑर्बिटल इंटरमिक्स हो जाएँगे। देखो, दो पाई बॉन्ड बन रहे हैं ना बेटा तो दो आपको अनहाइब्रिडाइज पी या डी ऑर्बिटल रखने पड़ेंगे। ये तीन इंटरमिक्स हो गए। तो ये इस तरह सल्फ़र, एक ये है sp2 जो दोनों इलेक्ट्रॉन रहेंगे इसके अंदर। ये भी sp2 एक इलेक्ट्रॉन इसके अंदर। ये भी sp2 एक इलेक्ट्रॉन इसके अंदर। दोनों इलेक्ट्रॉन भी sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल में है, ना s में ना p में। लोन पेयर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन कहाँ है? Sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल में सल्फ़र के। देखो थोड़ा सा टफ तरीके से बता रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ें समझ में आएँगी तो क्वेश्चन गलत नहीं होता है। बाकी हाइब्रिडेशन निकालना, सेव निकालना, शॉर्टकट तो आता ही है। ठीक है? अब ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन में तो इलेक्ट्रॉन, जो दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, है ना, वो पीपी ऑर्बिटल में रहेंगे। दो इलेक्ट्रॉन पीपी ऑर्बिटल में रहेंगे। क्लियर है? अब देखो, ये तो बनेगा ऑक्सीजन का एक पी ऑर्बिटल से सिग्मा बॉन्ड, पर एक पी खाली है इसका, ऑक्सीजन का एक इलेक्ट्रॉन है, सल्फ़र का एक पी अभी है जिसमें एक इलेक्ट्रॉन है, तो सल्फ़र का मैं ऐसे बना देता हूँ, इनको दोनों को ओवरलैप कर देंगे तो ये पाई बॉन्ड बन गया। ठीक है, ये सल्फ़र का एक पी ऑर्बिटल है ना, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन था, पर सल्फ़र का एक डी भी है जिसमें एक इलेक्ट्रॉन है। सल्फ़र का एक डी भी है जिसके अंदर ये डी ऐसे बना लो, ये ऐसे बना लो डी, जिसमें एक है। अब दूसरा ऑक्सीजन है, दूसरा ऑक्सीजन में एक इलेक्ट्रॉन है पी एक्स में या पी वाई जो भी मान लो, उसके साथ ओवरलैपिंग होगी तो सिग्मा बॉन्ड बन गया। पर एक इलेक्ट्रॉन और बचा है ऑक्सीजन का, और यहाँ पर किसमें बचा है, डी में बचा है, तो ये जो अब बॉन्ड बनेगा ये क्या बनेगा बेटा, पी पाई डी पाई, और ये बॉन्ड क्या होगा, P pi P pi bond होगा। लिखो, सल्फ SO2 में एक बॉन्ड होता है पी पाई पी पाई और एक बॉन्ड होता है पी पाई डी पाई। मतलब क्या है, सल्फ़र का डी ऑर्बिटल और इसका पी ऑर्बिटल ओवरलैप करके P pi D pi bond बन रहा है, इसमें P pi P pi bond बन रहा है। ठीक है, और लोन पेयर कहाँ पर है, लोन पेयर है sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल में। बोलो ये क्लियर हुआ? चलो कल इसको और डिस्कस कराएँगे। Thank you.